हैं रायपुर की एक बड़ी खबर की। छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल ने Time Table जारी कर दिया है। कक्षा दसवीं और बारहवीं की जो पढ़ाई बच्चे कर रहे हैं उनके लिए परीक्षाओं की तारीखों का ऐलान हो चुका है। इस बार Offline इम्तिहान होंगे। दो मार्च से तीस मार्च तक दसवीं और बारहवीं की परीक्षा जो होगी। इसके अलावा तीन से तेईस मार्च तक बारहवीं की परीक्षा होगी। तीन से ग्यारह मार्च तक शारीरिक प्रशिक्षण की पात्रोपाधि परीक्षा भी की जाएगी। यानी इम्तिहानों की तारीखों का ऐलान हो चुका है। छत्तीसगढ़ में कक्षा दसवीं और बारहवीं में पढ़ने वाले छात्रों छात्राओं के लिए एक बड़ी और अहम जानकारी है। छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल बोर्ड ने अब तारीखों का ऐलान कर दिया है। कक्षा दसवीं और बारहवीं में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं के लिए परीक्षा की तारीखों का ऐलान हो चुका है। तारीखों का ऐलान करने के साथ ही बता दें कि अब एहतियात बरतना भी सरकार के लिए बहुत जरूरी हो जाएगा, चूंकि लगातार कोरोना की तीसरी लहर की आशंका के बीच तारीखों का ऐलान किया गया है।
दसवीं बारहवीं बोर्ड परीक्षा के लिए Time Table जारी कर दिया गया है और माध्यमिक शिक्षा मंडल के सचिव वी के गोयल जी हमारे साथ मौजूद हैं। गोयल जी, Time Table जारी कर दिया गया है, दसवीं और बारहवीं के लिए कब से कब तक परीक्षा अवधि निर्धारित की गई है?
देखिए, मार्च महीने में परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी। कक्षा बारहवीं की परीक्षाएं दो मार्च से शुरू होंगी और अंतिम परीक्षा तीस मार्च को होगी और दसवीं की परीक्षाएं आपके तीन मार्च से शुरू होंगी और तेईस मार्च तक चलेंगी।
तो क्या विद्यार्थियों को तैयारी के लिए समय दिया गया है? बीच में पेपर के बाद एक पेपर के बाद दूसरे पेपर में छुट्टी है?
बिल्कुल, एक दिन दसवीं के पेपर है, एक दिन बारहवीं के पेपर है। हर पेपर में बच्चे को गैप दिया गया है।
जी, कई बार छुट्टी के दिनों में भी जो है आप लोग परीक्षा लेते हैं, क्या इस बार है क्या?
नहीं, कभी भी छुट्टियों के दिनों परीक्षा आयोजित नहीं की जाती हैं, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि Time Table जारी करने के बाद कोई लोकल हॉलीडे वगैरह डिक्लेयर हो जाती है तो बाद में डिक्लेयर होती है, इसलिए उस दिन परीक्षा आयोजित करना पड़ता है, क्योंकि Time Table पहले से घोषित किया गया किया किया जाता है हमारे द्वारा, इसलिए पहले से हम जो घोषित कर देते हैं तो कुछ चेंज नहीं करते।
विद्यार्थी ये जानना चाह रहे हैं कि, कि इस बार परीक्षा का मूड क्या रहेगा, क्या ऑनलाइन ले रहे हैं कि Offline परीक्षा?
नहीं, परीक्षाएं जो वर्तमान परिस्थितियां हैं उन वर्तमान परिस्थितियों के अनुसार Offline परीक्षाएं ली जाएंगी।
जी, अगर कोरोना जो मरीज हैं, कोरोना जो संक्रमण है, इसकी संख्या बढ़ती है तो आगे आप लोगों की क्या तैयारी है?
देखिए, जैसे परिस्थितियां रहेंगी उसके आधार पर उच्च स्तर से निर्णय लिया जाएगा, उसके बारे में आज कुछ नहीं कहा जा सकता।
तैयारी जारी है आप लोगों की दोनों स्तर के लिए?
बिल्कुल बिल्कुल तैयारी है।
जी, अगर हम बात करें दसवीं और बारहवीं में तो इस साल कितने स्टूडेंट हैं, क्योंकि पिछले दो साल से परीक्षा लोकल जो है सीधा जनरल प्रमोशन के रूप में हुआ है।
कक्षा दसवीं में लगभग तीन लाख नब्बे हज़ार बच्चे हैं और कक्षा बारहवीं में लगभग दो लाख तिरानवे हज़ार बच्चे हैं।
विद्यार्थियों के लिए क्या गाइडलाइन है? हम Time Table में देखते हैं तो कई सारे गाइडलाइन होते हैं।
देखिए, सबसे पहली गाइडलाइन तो ये है कि कोविड नाइन्टीन के जो निर्देश हैं राज्य शासन के, केंद्र शासन के, उन सभी निर्देशों का पालन करना होगा।
और छात्रों को गैप दिया गया है और दो महीने पहले समय सारणी इसलिए जारी की गई है, छात्र दो महीने अच्छे से तैयारी करें और तैयारी करके परीक्षा दें। और सभी छात्रों को शुभकामनाएं परीक्षाओं के लिए देता हूं।
आपसे हम एक ये भी जानना चाहते हैं, चूंकि लोकल कक्षा से बोर्ड कक्षा में पहुंचे और लोकल कक्षा इस बार जैसे जनरल प्रमोशन दिया गया है, तो क्या लगता है गणित और अंग्रेजी छत्तीसगढ़ में चुनौती है और शिक्षा विभाग के आंकड़ा को माने तो उनतालीस प्रतिशत विद्यार्थी अपने कक्षा के लायक नहीं है, ऐसे स्थिति में क्या टफ होने वाला है बच्चों के लिए?
नहीं, देखिए, कोरोना काल को ध्यान में रखते हुए इस वर्ष हमने मुख्य विषयों में तीस प्रतिशत पाठ्यक्रम कम किया है, तो छात्रों के ऊपर लोड थोड़ा कम रहेगा। सिर्फ इसलिए कम किया गया कि छात्रों को उससे सुविधा हो और सत्तर परसेंट पाठ्यक्रम पढ़ के बच्चे एग्जाम देंगे तो उनको थोड़ा सुविधा होगी, थोड़ा सरल रहेगा।
मतलब निर्धारित जो पाठ्यक्रम है उसी से प्रश्न आएंगे, ना कि पूरा।
बिल्कुल नहीं, निर्धारित पाठ्यक्रम में भी तीस परसेंट कम किया गया, कटौती की गई है और कटौती किए गए पाठ्यक्रम से ही प्रश्न पूछे जाएंगे।
असाइनमेंट का कोई नंबर जुड़ेगा क्या आप लोग जो देते रहे?
नहीं, असाइनमेंट का अभी तक कोई निर्णय नहीं है नंबर जोड़ने का, और जैसी परिस्थिति परिस्थितियाँ रहेंगी उस पर फिर डिपेंड करेगा।
प्रायोगिक परीक्षा के लिए क्या दिशा निर्देश है?
प्रैक्टिकल परीक्षाएं के लिए पहले ही अपन ने जारी कर दिया है कि दस जनवरी से लेकर के इकतीस जनवरी के बीच में आयोजित की जाएंगी।
तो देखिए, बातचीत से स्पष्ट है कि जो बोर्ड परीक्षा है उसके लिए Time Table जारी कर दिया गया है और इस बार जो परीक्षा है Offline ली जाएगी और ये भी कहा जा रहा है कि जो परिस्थिति बनेगी उसके अनुसार आगे निर्णय बदला भी जा सकता है। अब देखना होगा कि क्या कोरोना संक्रमण प्रदेश में आगे जो है संक्रमण का दर बढ़ती है या नहीं। कैमरामैन रेखराम के साथ सत्या राजपूत, News twenty four Raipur.